Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath. विद्वानों, अपनी Production Engineering की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस video में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको Pdf format में अवेलेबल है। जिस तरह से Mechanicalengineering Generalknowledge की अन्य सीरीज कंप्लीट अवेलेबल हैं। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state JEE, GATE BTech, AMI के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं। इससे पिछली video में हमने जाना था साथियों crater formation on tools face, tool के साथ किस प्रकार से चिप बेवफाई करती है और उसको धोखा देकर चली जाती है, ये सब हमने पिछली video में डिटेल में जान लिया था। और क्या क्या घटनाएं होती हैं टूल के साथ और उस बेवफाई के बाद टूल की कैसी हालत हो जाती है, ये सब हमने डिटेल में जान लिया था। टूल की यह हालत देख के हमने टूल को सलाह दी थी, भाई सस्ते नशों के चक्कर में मत पड़ जाना, ज़िंदगी है, यहाँ पर ऐसा ही होता रहता है। आते हैं साथियों heat distribution in metal cutting. जो मेटल कटिंग हो रही है उसमें किस प्रकार से हीट डिस्ट्रीब्यूशन होता है। चिप में सबसे ज़्यादा हीट होती है और टूल में उससे कम, वर्क पीस में उससे कम। यहाँ पर ये जनरल व्यू है इसका। इस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए तो 80% जो हीट जनरेट हो रही है प्रोसेसिंग में, मशीनिंग में, तो 80% चिप के पास होती है, 10% टूल के पास, फिर 10% बची हुई है रिमेनिंग वो वर्क पीस के पास होती है। लेकिन स्टैंडर्ड देखा जाए, स्टैंडर्ड मानकर हम चलते हैं तो स्टैंडर्ड में देखा जाए तो 70% चिप के पास, 20% टूल के पास और 10% मात्र रह जाती है वर्क पीस के पास। तो ज़्यादातर हीट को चिप लेकर चली जाती है, इसलिए वो सभी को धोखा देती रहती है। पता नहीं आगे जाकर कितने और टूल बर्बाद करती यदि लगी रहती तो। लेकिन टूलों की दुनिया में कोई नई चिप फिर से आएगी, ऐसा ही प्रोसेस दोहराएगी, फिर से दिल तोड़कर चली जाएगी। अब आते हैं साथियों कुछ टर्म्स पर, कुछ बेसिक रेशियो के बारे में जान लेते हैं, सिंपल जो इस्तेमाल होते रहते हैं। तो उनमें से आता है कटिंग रेशियो, जिसे चिप थिकनेस रेशियो के नाम से भी जाना जाता है, जिसको आर से हम एक्सप्रेस करते हैं और इसकी वैल्यू हम लेस देन 1 रखते हैं। अब यहाँ पर आप देखें ये अपना वर्क पीस है, इस प्रकार से रहा होगा, लेकिन कटिंग होते होते ये इस फॉर्मेट में आ गया है वर्क पीस। इस पर कटिंग हो रही है, इसका माल कटते ऊपर स्क्रैप के रूप में या चिप के रूप में वेस्ट होता जा रहा है, टूटता हुआ गिरता हुआ जा रहा है। ये अपना वर्क पीस है, ये टूल है, ये चिप है। अब इनमें से देखा जाए जो टूल जितना गहराई में कट कर रहा है उसे डेप्थ ऑफ कट के नाम से या डी से एक्सप्रेस करते हैं, और जो अनकट आपकी थिकनेस है चिप की वो टी से एक्सप्रेस करते हैं। अब जैसा हम जानते हैं कटिंग होती है तो क्या क्या प्रोसेस होता है, इसमें थर्मल एक्सपेंशन भी आ जाता है डिफॉर्मेशन की वजह से, या कहें शेयर स्ट्रेस की वजह से इसमें डिफॉर्मेशन आता है, इसकी डायमेंशंस में चेंज आ जाता है। अब इस चिप को देखा जाए साइड व्यू नज़र आ रहा है आपको, लेकिन इसको आप थ्री डी में देखना चाहें साइड व्यू और अच्छे से समझ में आएगा तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है चिप कुछ इस प्रकार की होगी। ये चिप थी अपनी, इसको थ्री डी में आप इस प्रकार से पीछे इमेजिन कर कर चल सकते हैं। ये अनकट थिकनेस है, ये चिप की थिकनेस है, यहाँ पर टीसी से एक्सप्रेस की जा रही है। अब यदि तीनों डायमेंशन देखी जाए, इसकी विड्थ, इसकी लेंथ आप बोल सकते हैं, और ये इसकी चिप थिकनेस है। तो हम कटिंग रेशियो को या चिप थिकनेस रेशियो को इस प्रकार से एक्सप्रेस करते हैं आर से, और ये किसके बराबर होता है, T divide by T C के बराबर।
आप चाहें तो इस डायग्राम में किस टर्म को किस नाम से, किस अल्फ़ाबेट को किस नाम से हम एक्सप्रेस कर रहे हैं वो देख सकते हैं। पहले यहाँ पर अनकट चिप थिकनेस थी टी और बाद में कटिंग होने के बाद इसकी थिकनेस हो जाती है टी सी। तो इसी रेशियो को कटिंग रेशियो या चिप थिकनेस रेशियो के नाम से जाना जाता है। अब ये रेशियो और किसके बराबर होता है, L C divided by L. यहाँ पर एल सी क्या है साथियों, ये लेंथ है चिप की और ये क्या है, एल लेंथ है। यहाँ जहाँ पर भी आप देखेंगे जो एल सी लगा हुआ है, सी जिसके साथ लगा हुआ है वो चिप के बारे में बात की जा रही है। जहाँ सिंपल अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है वो अनकट चिप की बात की जा रही है या अनकट जो अपना वर्क पीस है उसकी बात की जा रही है। कटने से पहले किस प्रकार से उसकी लेंथ थी, कटिंग के बाद उसकी लेंथ में क्या चेंज आ जाता है। इसको टाइम से डिवाइडेड कर दिया जाए दोनों को तो इस प्रकार से चेंज आ जाता है। तो इनको चेंज कर देंगे आप तो यहाँ पर ये वेलोसिटी बन जाती है, लेंथ डिवाइडेड बाई टाइम। अब ये किस प्रकार से आ रहे हैं इनको आप नीचे देखने वाले हैं। अपना मतलब था सिंपल कटिंग रेशियो से जो इससे एक्सप्रेस किया जा रहा है, लेकिन ये एक दूसरे से इस प्रकार से रिलेटेड हैं। इन्हें समझने के लिए आपको देखना होगा वॉल्यूम पर चर्चा की जाएगी। जितना वॉल्यूम पहले था आपका, यहाँ पर अनकट वॉल्यूम था, कटिंग के बाद वॉल्यूम में क्या चेंज आता है, दोनों वॉल्यूम को चेंज करेंगे, एक दूसरे से कंपैरिजन करेंगे, कुछ इसमें कंडीशंस लगाते हैं जो कि एक तरह से प्रैक्टिकली प्रूवन है ऑलरेडी। या कहा जाए बहुत से इंजीनियर साइंटिस्टों के द्वारा ये अल्फ़ाबेट या ये अजम्पशंस दिए गए हैं, उनको फॉलो करते हुए हम चलते हैं तो एक दूसरे से रिलेटेड हो जाती हैं। जैसा कि हम देखेंगे यहाँ पर वॉल्यूम आपको देखने को मिल रहा है, we know that volume of material removed is equal to volume of chip. जितना चिप का वॉल्यूम है, पहले मटेरियल जितना रिमूव किया गया उसका वॉल्यूम बराबर होगा। एक दूसरे को बैलेंस करेंगे, संतुलन मिलाकर देखेंगे, कुछ अजम्पशंस मानते हुए चलेंगे तो ये आपको रिलेशंस देखने को मिलेंगे। ये सब जानेंगे आगे आने वाली वीडियो में डिटेल में। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों, आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।